दोस्तो पिछली आंट हिनिंग में कप्तान रोहिश शर्मा टेस्ट में कोई कमाल नहीं कर सके हैं न्यूजिलेंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट की दूसरी पारी में भी सेंटेनर की बोल पर रोहिश शर्मा केच आउट हो गए और सिर्फ आंट रम बनाए वो भी तब जब टीम इंडिया 399 रनों का पीछा कर रही है और कप्तानी पारी की जरूरत थी कप्तान के आउट होने के बाद टीम का लियक्शन भी देखने लायक रहा वही रोहिश निराशा के साथ पवेलियन लोड गए दोस्तों क्या आप समय आ गया है कि सीनेर खिलाडियों को यंग्स्टर को मोके देने चाहिए टैस्क क्रिकट में भी जैसे गायकवार लजट पाटिदा और नितीश रडडी कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दे